नमस्ते दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। अभी हमने फिर से कुछ नया सामान मंगाया था तो हमने सोचा आप लोगों को दिखा दें। तो सबसे पहले तो हमने मंगाई थी फ्लिपकार्ट से फिर से एक साड़ी, वही वाली साड़ी। ये देखिए, ये जो organza की साड़ी थी जो पहले एक मंगाई थी हमने क्रीम कलर की, वैसी ही ये वाइट मंगाई थी। और ये भी साड़ी बहुत खूबसूरत सी है। ये पूरी साड़ी आप देखिए, ये ऐसे वाइट कलर में है और इसमें एक बड़ा सा फ्लावर बना हुआ है और बड़ा ही खूबसूरत सा जो है इसका प्रिंट है। देखिए कितना अट्रैक्टिव जैसा ये है। और ये इस बार हमको ये कुछ थोड़ी सी सस्ती मिली है। ये 550 में या उससे थोड़ा सा 530 ऐसा कुछ इसका है। तो प्राइस और हम जो है लिंक आपको डाल देंगे डिस्क्रिप्शन में। और खूबसूरत साड़ी है, हमने इसको पहन के भी देखा था, जो वो क्रीम वाली थी उसको हमने कल पहन के देखा और वो बहुत अच्छी लग रही थी। बस थोड़ी सी इस साड़ी में थोड़ी सी ये प्रॉब्लम है कि थोड़ी सी स्टिफ है ये साड़ी। जैसा आप देखो थोड़ी सी स्टिफ है, जैसे हमारी कॉटन की साड़ियाँ होती थी तो, लेकिन कॉटन की साड़ियों में जो हम चरक करते थे तो हम उनको प्लेट्स अच्छे से बना सकते थे, पर इस पर प्लेट्स बना के फिर आपको थोड़ा सा स्ट्रेस करना पड़ता है। ऐसे हम लोग बना के नहीं थोड़ा सा प्रेस करते हैं उसको, ऐसे आपको किसी की हेल्प लेनी पड़ेगी और आप जो है वो तब अच्छे से उसकी प्लीट्स आ जाएंगी और आप पहना सक आराम से पहन सकते हो। वैसे तो ये है कि आपको घर में कोई ना कोई मिल ही जाता है जो आपकी प्लीट्स ठीक करने में आपकी हेल्प कर देता है। तो बस इसमें ये थोड़ी सी थोड़ी सी ये प्रॉब्लम है। मेरे ख्याल से वो भी एक दो बार जब आप पहनोगे तो ठीक हो जाएगी। और वॉश करके हमने इसको नहीं देखा है तो ये तो अभी नहीं पता, पर वो साड़ी जो पहनी थी वो बहुत ही अच्छी लगी। इसके साथ ये तो फ्लिपकार्ट से मंगाई है साड़ी हमने। इसके साथ एक और जो मंगाया है वो मंगाया है हमने ये, ये देखिए, ये है एक रूबन्स करके कंपनी है और इसका हमने एक ये मंगाया है नेकलेस जैसा है और ये myntra से मंगाया है। तो ये जो नेकलेस है आप देखिए, ये आप भी देख रहे हैं, ये जो है ये, ये आप इसको देखिए आराम से। अगर आप लोगों को इसको जो लोग जानते हैं तो इसको हम लोग पहले समय में इसको सुतिया कहा जाता था। और ये बंजारे जैसे लोग जो होते थे वो ये गले में पहनते थे और उसके साथ क्योंकि सिल्वर ज्वेलरी वो लोग पहनना पसंद करते थे जो अपनी साइड रोड साइड देखा हो जो बंजारे होते हैं या इस तरह के लोग होते हैं तो वो गले में इस तरह की ये जो है वो सिल्वर का होता था और ये पहनना बहुत वो लाइक करते थे। तो ये जो है ये हम हमको स्पेशली बहुत अच्छी लगती है इस तरह की ज्वेलरी, तो ये हमने अपने लिए मंगाई थी और ये बहुत सुंदर लगती है, अट्रैक्टिव लगती है पहनने में। और पहले भी हम इसको इस तरह की जो है गले में पहनने वाली जो है, आज शायद इसको चोकर कहते हैं या क्या कहते हैं, पर अच्छी लगती है ऑक्सीडाइज्ड। और ये हमको 472 में मिली है, तो ये अच्छी है। और इसके साथ, इस साड़ी के साथ तो उतना ज़्यादा मैच नहीं कर रही, हमको पहले लग रहा था कि मैच कर रही है, बट उतना ज़्यादा मैच नहीं कर रही है। ब्लू कलर की जो साड़ियाँ होती हैं, जैसे आप ये देखिए, ये ब्लू ब्लैक जो साड़ियाँ होती हैं, जैसे ये है जो ये हमारा जो ये रग पड़ा हुआ है, तो इस पे देखिए कितना अच्छा लग रहा है। अगर ब्लू कलर के किसी कपड़े पे हम इसे पहनेंगे, इसके साथ वही ऑक्सीडाइज जो झुमकी हैं अगर आप पहनते हो तो ये मेरे ख्याल से बहुत सुंदर लगेंगे। तो ये 472 की है, myntra की है, इसका भी हम आपको लिंक डाल देंगे। इसके साथ एक और प्रोडक्ट हमने मंगाया है, फ्लिपकार्ट से ही मंगाया है, उसके बारे में पढ़ रहे थे। तो ये है आपका, ये देखिए, ये आइसक्रीम मास्क है salicylic acid का। तो इसके बारे में यूट्यूब में ही हमने देखा था, तो बड़ी इसकी तारीफ़ सुनी थी कि बहुत अच्छा होता है और इससे जो बिल्कुल आपके ब्लेमिशेस हैं और आपके जो ब्लैक हेड्स हैं वो एकदम से चले जाते हैं। अब मेरे तो नहीं है ये सब, पर हमने कहा मंगा के देखें, और बच्चे हैं कई सारे तो उनको दे देंगे अगर नहीं समझ में आएगा। तो हमने सोचा इसको आपको लगा करके दिखाएं, ट्राई करके। तो आप ये देखिए, ये जो है ये इसको हम जैसा उसमें लिखा हुआ है तो ये कि थोड़ा सा आप डाल के इसको देखिए और फिर आप इसको रब करिए। वैसे तो इसमें कहा गया है कि थोड़ी देर लगा रहने दीजिए, बट अभी तो वीडियो लंबा हो जाएगा तो इसको लगा तो बहुत ज़्यादा देर नहीं रहने देते हैं, थोड़ी देर के लिए रहने देते हैं। तब तक आप लोगों से थोड़ी सी बातें कर लें, वैसे वीडियो लंबा हो रहा है। <laughs> तो क्या है कि तैयार होना, सजना या घर सजाना, ये सब कुछ जो कुछ भी है ये हम लोगों के अपने मन के ऊपर डिपेंड करता है कि हमको क्या अच्छा लगता है, कैसे रहना हमको अच्छा लगता है, और ये सब हम लोगों का पर्सनल डिसीज़न होना भी चाहिए। घर के बारे में आपको एक बात बताएं कि एक बहुत पुरानी मूवी हमने देखी थी, आप लोगों में भी शायद किसी ने देखी हो, बहुत पुरानी, जो नए बच्चे हैं उन्होंने तो नहीं देखी होगी। अगर कभी मौका मिले तो आप यूट्यूब पे पड़ी है, आप देख लीजिए। उसका नाम था गृह प्रवेश। वो बहुत छोटे में हमने देखी थी और वो बहुत ही खूबसूरत मूवी थी। उसका ये पूरा का पूरा जो उसका थीम था वो ये था कि एक हस्बैंड वाइफ होते हैं जो कि अपनी पूरी लाइफ पैसे सेव करते रहते हैं कि हम एक घर खरीदेंगे, और फिर बाद में ऐसा कुछ होता है कि हस्बैंड को कोई दूसरी लड़की पसंद आ जाती है, यानी कि वो लोग घर पे वाइट वॉश भी नहीं कराते हैं, कुछ भी चेंज नहीं करते हैं, हर समय पैसे की कंजूसी करते रहते हैं कि घर खरीदना है, घर खरीदना है, और एंड में वो घर ही टूटने की नौबत आ जाती है। तब वो जो वाइफ होती है वो एक दिन में सारे पैसे खर्च कर देती है। वो बोलती है हस्बैंड को कि वो लड़की को बुला के यहाँ लेकर के आओ, और वो पूरा का पूरा जो है अपने घर में वाइट वॉश करा लेती है। खुद भी वो ठीक से नहीं रहती है, तो वो ब्यूटी पार्लर जा कर के अपने आप को बदल देती है। और उसका एक बहुत ही अच्छा गाना है, शायद आप लोग सर्च करो तो मिल जाएगा आपको, पहचान तो थी पहचाना नहीं, मैंने अपने आप को जाना नहीं। और फिर वो पूरा घर चेंज कर देती है। फिर बाद में जब वो दूसरी वाली लड़की आती है और देखती है तो उसको सरप्राइज़ होता है कि तो बहुत अच्छा सब कुछ है, और वो वापस चली जाती है। तो इस तरह कहने का ये मतलब है कि आप जो घर है वो हमेशा हम लोग छोटी-छोटी चीज़ों के लिए सोचते रहते हैं, जब ऐसा होगा तब कर लेंगे, वो होगा, लेकिन ऐसा नहीं मेरे ख्याल से करना चाहिए। तो चलिए इसको साफ करके देखते हैं। ये देखिए, अगर आपको कुछ चेंज नज़र आ रहा है, वैसे ऐसा तो कुछ खास समझ में नहीं आ रहा है, बट ठीक है। चलिए, अगर आप लोगों का मन करे तो इसे मंगाइएगा, बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है, वन थर्टी ऐसा कुछ था, तो प्राइस हम डाल देंगे। वैसे उसमें तो बहुत तारीफ़ की गई थी। Okay, thank you.